नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्टर नीलम शर्मा। इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि amoxyclav छह सौ पच्चीस tablet का उपयोग किन कंडीशंस में किया जाता है, amoxyclav tablet को कैसे लेना चाहिए और amoxyclav tablet की वजह से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं, और यह भी डिस्कस करेंगे कि amoxyclav tablet को लेते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए और किन कंडीशंस में amoxyclav tablet को लेना रिकमेंडेड नहीं होता है। amoxyclav tablet एक एंटीबायोटिक दवा है। amoxyclav tablet का उपयोग शरीर में बैक्टीरियल इन्फेक्शन होने पर किया जाता है, जैसे त्वचा पर कोई घाव या त्वचा पर कोई इन्फेक्शन होने पर, फेफड़ों में इन्फेक्शन होने पर, निमोनिया होने पर, पेट में इन्फेक्शन होने पर, दांतों या मसूड़ों में इन्फेक्शन होने पर, जोड़ों या हड्डियों में इन्फेक्शन होने पर और कान, नाक या गले में इन्फेक्शन होने पर आपका डॉक्टर amoxyclav tablet को लेने की सलाह दे सकता है। पेशाब में इन्फेक्शन होने पर भी आपका डॉक्टर amoxyclav tablet को लेने की सलाह दे सकता है। शरीर में इन्फेक्शन होने पर आपको बुखार हो सकता है, इसलिए बुखार होने पर भी आपका डॉक्टर amoxyclav tablet को लेने की सलाह दे सकता है। फेफड़ों में इन्फेक्शन होने पर खांसी हो सकती है, इसलिए खांसी को ठीक करने के लिए भी आपका डॉक्टर amoxyclav tablet को लेने की सलाह दे सकता है। इसके अलावा भी बहुत सी ऐसी कंडीशंस है जिनमें आपका डॉक्टर amoxyclav tablet को लेने की सलाह दे सकता है। amoxyclav एक ब्रांड नेम है। amoxyclav tablet के अंदर सॉल्ट कंपोजिशन amoxycillin पाँच सौ एम जी और पोटेशियम क्लावुलेनेट एक सौ पच्चीस एम जी होता है। दोस्तों, कृपया वीडियो को लाइक करना न भूलें। अब हम डिस्कस करेंगे कि amoxyclav tablet को कैसे लेना रिकमेंडेड होता है। amoxyclav tablet को खाना खाने से पहले भी लिया जा सकता है और खाना खाने के बाद भी लिया जा सकता है। आमतौर पर अठारह वर्ष से अधिक उम्र के ज्यादातर व्यक्तियों को डॉक्टर amoxyclav छह सौ पच्चीस tablet को दिन में दो बार लेने की सलाह देते हैं, लेकिन amoxyclav tablet की खुराक उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है। इसलिए आपको amoxyclav tablet को लेने से पहले डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए और डॉक्टर की सलाह के बिना amoxyclav tablet को नहीं लेना चाहिए। आपको amoxyclav tablet को उतने समय तक पूरा लेना चाहिए जितने समय के लिए आपके डॉक्टर ने amoxyclav tablet को लेने की सलाह दी है, क्योंकि amoxyclav tablet को अपनी मर्जी से पहले बंद कर देने से आपका इन्फेक्शन वापस आ सकता है। अब हम डिस्कस करेंगे कि amoxyclav tablet की वजह से क्या साइड इफ़ेक्ट्स हो सकते हैं। वैसे तो ज़्यादातर व्यक्तियों में amoxyclav tablet की वजह से कोई साइड इफ़ेक्ट्स नहीं होते हैं, लेकिन कुछ परसेंट व्यक्तियों में amoxyclav tablet की वजह से कुछ सामान्य साइड इफ़ेक्ट्स हो सकते हैं, जैसे उल्टी आना, उल्टी आने का मन होना, बदहजमी, त्वचा पर रैशेस, पेट में दर्द और दस्त हो सकते हैं। अब हम डिस्कस करेंगे कि amoxyclav tablet को लेते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए और किन कंडीशंस में amoxyclav tablet को लेना रिकमेंडेड नहीं होता है। amoxyclav tablet वायरल इन्फेक्शन होने पर, जैसे जुकाम या फ्लू होने पर काम नहीं करती है, इसलिए एंटीबायोटिक दवाओं को तभी लेना चाहिए जब जरूरत हो। बार बार या बिना जरूरत के एंटीबायोटिक दवाओं को लेने से एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस हो सकता है और एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस होने पर वो एंटीबायोटिक दवा आपके शरीर में काम नहीं करेगी और ऐसी स्थिति में इन्फेक्शन को ठीक करने के लिए आपके डॉक्टर को दूसरी एंटीबायोटिक दवा देनी पड़ सकती है। अगर किसी व्यक्ति को लिवर या किडनी की कोई समस्या है तो ऐसे व्यक्तियों को इसके बारे में डॉक्टर को बताना चाहिए, क्योंकि लिवर और किडनी की बीमारी से पीड़ित व्यक्तियों में amoxyclav tablet की डोज घटानी पड़ सकती है। अगर किसी व्यक्ति को amoxicillin, clavulanic acid, penicillin antibiotic या सेफलोस्पोरिन एंटीबायोटिक दवाओं से एलर्जी है तो ऐसे व्यक्तियों को amoxyclav tablet का सेवन नहीं करना चाहिए और ऐसे व्यक्तियों को इसके बारे में डॉक्टर को भी बताना चाहिए। अब हम जानेंगे कि क्या प्रेग्नेंट महिलाएं और स्तनपान करा रही महिलाएं amoxyclav tablet को ले सकती हैं या नहीं। वैसे amoxyclav tablet प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को कोई नुकसान नहीं पहुंचाती है, लेकिन प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को डॉक्टर amoxyclav tablet को लेने की सलाह तभी देते हैं जब amoxyclav tablet का देना बहुत ही जरूरी हो। इसलिए प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को amoxyclav tablet को लेने से पहले डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए और डॉक्टर की सलाह के बिना प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को amoxyclav tablet का सेवन नहीं करना चाहिए। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका amoxyclav tablet से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं।